तो राजिस्तान में कुरोना संक्रमन लगातार बढ़ता जा रहा है ऐसे में प्रदेश में कुरोना संक्रमन के बचाव और रोक्थाम के लिए सरकार ने एडवांस प्लानिंग पर काम करना अब शूर कर दिया है अब प्रदेश के 33 जिलों में आवश्यक्ता के निसार 500 और 1000 बेट की शमतावाले कोविट केर सेंटर बनाये जाएंगे जिके सावंत्री डॉक्टर अगुशर्मा ने बताये कि इन दिनों लगभग 70% पॉजिटिव केसेस में या तो हलके लक्षन या लक्षन ही नहीं पाय जा रहे है ऐसे में केसेस की देखभाल के लिए हर जिलों में कोविट केर सेंटर बनाये जाएंगे इस बारे में विस्तिरित गाइडलाइन भी जारी की गई है शुरुवात में 30,000 बेट की विवस्ता की जाएगी और फिर जरूत होने पर इसे 50,000 बेट किया जा सकता है सभी जिलों में कोविट केर सेंटर का चैन और प्रभंदन करनी की समयदारी जिला कलेक्टर को दी गई है जिला कलेक्टर एक समिती का कठन करेंगे जिसमें जिला कलेक्टर, चिकसाई भाग, लेखा, शाखा, नगर निगम या नगरपाली का या पंचाह समिती का परतिनीधी शामिल होगा जिला करने की गाइडलाइन जारी की गई है यह चोटे जिलों में 500 सिले के जितनी रिक्वाइर्मेंट उप्विट्टी जरूरत के मुताबिक बढ़ा ही जा सकती है के इसमें सेंटर्स में बैड की संकिया लेकिन बड़े जिलों में 1000 और से ज्यादा भी तो शुरुवाती दोर में राजस्तान में 30,000 बैड और बाद में इसको 50,000 तक बढ़ा जा सकता है इन सुधाओं के साथ कोविट केर सेंटर्स हजीले में स्ताफित करने का एक विश्तित गाइड लाइन चिकित्सा विवात के दौरा जारी की गई है उसमें क्योंकि अभी आप देख रहे हैं कि एस सिम्टोमेटिक केसे ज़्यादा आ रहे हैं 70% से ज़्यादा एस सिम्टोमेटिक केसे जा रहे हैं ऐसे केसे जो एस सिम्टोमेटिक हैं उनको रखा जा सकता है जो माइल्ड सिम्टोमेटिक हैं उनको रखा जा सकता है या सस्पेक्टेड केसे इसको रखा जा सकता है इसके लिए जिला कलेक्टर हर जिले में हमारा चिकित्रम इभाग का एक प्रतिनिदी और लेखा दिकारी नगर निगम नगर पाली का और पंचायच समिती का एक प्रतिनिदी और सार्वेन निर्मान इभाग का एक प्रतिनिदी ये जो आबादी वाला इलाका है उससे बाहर को कोई जगे की कुछ इन्नित करेंगे और उस जगे पे अगर सरकारी मिल्डिंग मिलती है तो प्रात्मिता उसको दी जाएगी नहीं तो किराय पे लेंगे SDRF से उसका पेमेंट किया जाएगा और स्तान के चैन के अलावा इसमें नौडल अधिकारी चिकित साइब वाग का अधिकारी ही रहेगा और उसमें मूलबुत सुविधा हैं जो होनी चीए कोईट केर सेंटर में उसको भी आइडेंटिफाई किया गया है आप गर्मी का टाइ मारा है तो वहां कूलर की पंखे की लाइट की पूरी व्यवस्ता हो पीने के पानी की व्यवस्ता हो टोइलेट्स परियात्त मात्रा में हो बैट्स परियात्त मात्रा में हो उनके जो बैट्सीट है पिलो कवर है पिलो है वो भी परियात्त मात्रा में हो खाने पीने की लगे वह और माइकिंग की एरेज्बेंट हो चिकित सक्का कक्स हो वहाँ पे सेंपल कलक्शन के लिए भी माँ वेश्टा हो और ड्रग स्टोर भी हो वहाँ पे और जो पीपीड किट वगर जो पहनते हैं हमारे नर्सिंग स्टाफ और डॉक्टर्स उनको पहनने का कमरा उनको के बाद उनको डेस्ट्रोइं करने की व्यवस्ता हो वां वीलचेर और ट्रोली की व्यवस्ता हो उनके मनोरजन के साधनों आई इसी गतिवी दिवां वो भी वहां पे चालू रहे और यह सब ट्रेणिंग भी होगी जो लोग इन कोविट केर सेंटर्स को संचालित करेंगे तो